हलो दोस्तों स्वागत है आप का आई टी आई के रेक में मैं चन्दन कुमार आज हम लोग आई टी आई के फर्स समेश्टर के भारती स्किल का पीडियेफ के सभी प्रस्णों को पढ़ेंगे जो ऑन लाइन के पेपर में पूछे जा रहे हैं टीक है तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं जाजा समय बर्बात ना करते हुए तो देखिए सबसे फर्स्ट है हमारा सैफटी सबसे आज हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे सैफटी के बारे में का एक chapter है उसको विस्तार पुर्वक हम जानेंगे और समझेंगे ठीक है तो चलिए देखते हैं सबसे first question हमारा दिया हुआ है first person दिया हुए हमारा इस सुरक्षा चिं का नाम क्या है दो इखे यह जो आप चिं देख रहे हैं इसका पूछ रहा है नाम क्या होता है अब देखे जो सभी सुरक्षा चिं होती हैं वो सभी आपके option में दिये हुए हैं देखे सचेतावनी चिं है standards चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, कि इसके सभी चिनों को समझते हैं, फिर उसके बाल करते हैं, ठीक है, तो चलिए देखते हैं, तो देखिए, इसमें सबसे पहले हमारा चिन है, सभी को बारी-बारी से हम देखते हैं, सभी को बारी-बारी से हम देखते हैं, सभी को बारी- तो देखिए, सबसे फर्ष्ट है हमारा निशिधात्मक संकेत, यह जो निशिधात्मक संकेत क्या होता है, इसको हम जानते हैं, यह निशिधात्मक संकेत क्या किसे कहते हैं, होता क्या है यह निशिधात्मक संकेत, देखिए इसके definition को पढ़िए, ऐसे संकेत, इसके symbol को देखि ही होती है उस जगह पर निसेधात्मक संकेत लगाया जाता है यानि कहने के मतलब यह है कि उस कहीं हम काम कर रहे हैं वर्ग कर रहे हैं और हमें खत्रा है तो उसको सिंबल के दुवारा दर्सा दिया जाता है निसेद कर दिया जाता है कि आप वहां ना जाएए वहां यह खत्रा हो सकता है ठीक है तो इस यह हम निस्दात्मक संकेत कहते है यानि आपको पहले से अगहा किया जाता है ठीक है न कि आप इस जगह पे ना जाएं कोई ना कोई खत्रा हो सकता है ठीक आगे देखते हैं यह वृताकार अकार के संकेत होते हैं यानि ब्रित के अकार के होते हैं तथा इन संकेत के सफ़ेत बैग्गराउंड पर काली आकिर्थी बनाई जाती है तो चलें इसकी हम फिगर को دेखते हैं देखें, आप देख रहे हैं कि ये जो निसिदादमत संकेत है इसमें क्या किया हुआ है कि आप देखिए इसका जो ये बॉर्ड इसका जो ये है सर्फेस है इसका जो सर्फेस आप देख रहे हैं ये सर्फेस ये सफेद है ठीक और इसकी जो बॉर्डर चारोर से दी गई है ये बॉर्डर है जो आप देख रहे हैं ये बॉर्डर है ये बॉ पीछे की पट्टी है, वो किस कलर की होती है, तो सफेद कलर की होती है, ठीक, इसका जो पट्टी होती है, वो किस कलर की होती है, तो लाल कलर की होती है, इसके अंदर किस कलर का फिगर बना होता है निसिधात्मक में, तो वो काले कलर का बना होता है, ठीक है, तो यह अब समझे निस्धात्मक का, तो चलिए, अब निस्धात्मक के बाद, हम दूसरा देखते हैं, हमारा, दूसरा कौन से था, दूसरा है हमारा, अनिवारे संकेत, ठीक, अभी अनिवारे संकेत का मतलब क्या होता है, अनिवारे का मतलब समझे पहले, जैसे माल लीजे हम कहीं काम कर रहे हैं और ये काम करना निवार है, जैसा स्कूल जा रहे हैं, तो ट्रेस पनना निवार है, स्कूल जा रहे हैं, तो स्कूल में को दस बचे पहुशना निवार है, तो उससे निवारे कहते हैं, तो ऐसे काम को निवारे संकेत कहा जाता है, चलिए इसका डिफिनिशन को देख लेते है ऐसे संकेत जिन में किसी कारी को करने के लिए आपको अवर्शेक रूप से बोला जाता है ऐसे चिन्हों को अनिमारे संकेत कहते हैं यानि करना जरूरी है इन संकेतों के द्वारा कारीगर को सुराच्छात्मा किर्देश दिये जाते हैं और कारिगर इन संकेतों को सहस समझ लेते हैं यह संकेत नीली पुष्ट भूमी इसको पर्दे के ध्यान देज़े पर पेपर में पूछता है नीली पुष्ट भूमी अर्थाद ब्लू बैक्ग्राउंड पर शफेज संकेत द्वारा वृत अकार के बने होते हैं जैसी कि आखो में ढीले-डाले कपड़ा पंड़ के नहीं जाते हैं और सुस पहन के जाते हैं इस तरह की जो प्रजड़ संकेत मौटर्च होती है इसको करना जरूरी होता है तो visit इसी को कहते हैं निवारे संकेत, ठीक है अब ये क्या है, इसके सिंबल है, इसके सिंबल हम लोग ने जाना, कि यह संकेत नीली पुष्ट भूमी, जो पुष्ट भूमी जो पीछे का बेगराउंड होता हो नीला कलर का होगा, बेगराउंड वो सफे संकेत के द्वारा, बृत क तो आफ देखें नीवार्स केत्त में इसकी में सिंबॉलकों को देखते हैं ते पिष्ट भूमी हो इसकी सफेद सकते हैं यह जो प्रिष्टभूमी इसको देखिया आप यह प्रिष्टभूमी देखिए इसकी क्या है नीले कलर की है ठोजीन हूँ अदेखिए इसको कहते हैं यह जो प्रिष्ट भूमी है यह जो इसकी प्रिष्ट भूमी ठीक है ना यह प्रिष्ट भूमी किस कलर की है नीले कलर की है और इस पर और इस पर क्या किया गया है और इस पर क्या किया गया है तो सफेद कलर का इस पर कि प्रिष्ट भूमी है तो सफेद कलर का इस पर कि प्रिष्ट भूमी है ठीक है प्रिष्ट भूमी क्या इसकी नीली है और इसके उपर सफेद कलर का फिकर बना हुआ है ठीक और व्रीद क्या कारका है इसे क्या को सब कहेंगे हम यह हमारा निवारे संकेत है इसनी संकेत को करना जरूरी है ठीक है तो चलिए आगे देखते हैं निवारे संकेत हो गया इसके बाद है चेताउनी खतर या सवधानी चेताउनी ठीक चेताउनी जिसे देखें माल लीजे चेताउनी कैसे कहते हैं कि आप वहां आ जाए आप खतरा में पर सकते हैं आगे मत जाए आगे खाई है तो हम पहले लोगों को चेता देते हैं चेताउनी कर देते हैं तो उसे चेताउनी कहा जाता है तीने चेताउनी संकेत इसके बारे में देखे समझ लेते हैं ऐसे सके जो कि इससे अस्थान पर खतरे को बताते हैं जहाँ पर कारिगर को भभलने की जताउनि दी जाती है ठीक है ना यह तिरभुचाकार की पीली पुष्ट भूमी पर काले चीतर बना कर पर्दसित किया जाता है। ठीक तो ज़ली ज़ली हम देख लेते हैं। देखिए इस में आप देख रहे है कि पुष्ट भूल पीली है इसकी। इसके वब यह तिरुबँज प्रकार का है। तिरुबुज यह तिरुबँज है कार है। और और इसके बैक्ग्राउंड जो पीले कलर्रके हैं ठीक? और काले कलर komme फीगर है इसको ध्यान देंगे आप ठीक है आप देखी आगे लाट आस्ट है छाहत छाशन अत्समस वश्रिट में क्या है आपका सुचनात्मस हम संक्यत कहते हैं यह वरगाकार होते हैं इनकी हरी पुष्ट भूमी गृन और और सफेद रंग आकई कृषित दुवरा परदgenanie ठ्वाट छरिए उसको देखते हैं इसके फिगर को देखते हैं कर दो देख रहे आप यह देखिए एगा यह जो निफा कर अ aan इसकी पुष्ट भूमी है जो इसकी यह हरी कलर की है अब देखे हैं हरा कलर का इसके सफेद कलर का सिंबल बना हुआ है ठीक है न तो यह कौन सा है यह चनात्मक संक्यत है यारी सूचना दिया जाता है ठीक तो इस तरह से हम लोगने इसको देखा चलिए अब प्रश्ण पर जा क्या है हम लोगने सभी प्रस्णों को देखा अब बारी-बारी से हम इसको देखते हैं ठीक अब कह रहा है इससरस्ट चीन का नाम है आप यह सुरक्षा चिन देख रहे हैं यह इसका नाम ऊ evalu क्या भ्याशन करा है कि यह कौन सा चिन यह चिन है यह subwn-Weekeread अगनी में इंधन मिलाना अगनी से इंधन अलग करना जल का फूपियो करना अगनी को अपूरति से अलग करना सबसे हमें सबसे हमें हमें बेस्ट अप्सण देखा जाए तो कर करना देखें, सबसे इसमें बेश्ट आप्सन देखा जाए, तो हमें अगनी को अक्सिजन से आपकूर्ती से अलग करना है, जैसे हम किसी भी आग को जब बुझादना चाहते हैं तो उसकी oxygen को जदी हम बंद कर दें तो हमारा आग क्या हो जाएगा सब्सक्राइबर है अगनी में इन्धन को मिलाना अगनी में जब हुँ दघ cater then ना यह जाएगे ठीक है चलिए नेश्ट देखते हैं अगला प्रश्न है निम्न मेंसे भौतिक हानी क्या है ठीक तो आप देखिए आप समझिए धुर्ब भौतिक हानी पूछ रहा है ठीक है ना फिजिकल ठीक तो देखिए धुमरपान भौतिक है कमपन छारण रिडियो सक्रियता सबसिस में बहुतिक कौन सा हो जागा बहुतिक हमारा कौन सा हो जागा यह तो बहुतिक हमारा कंपन हो जाएगा यह बहुतिक हानी कहलाती है अब देखें नेश्ट देखते आगे इन में से अगनी रोधक का उपियोग करने का सही करम क्या है? अगनी रोधक का उपियोग करने का सही करम पूछ रहा है तो आप देखिए खीचना, निशाना, लगाना, दबाना और घुमाना ठीक, खीचेंगे, निशाना लगाएंगे, दबाएंगे और घुमाएंगे ठीक, पहला अपसन हुगा, खीचना, निशाना लगाना, घुमाना, फिर दबाना ये नहीं हो सकता, ये तो गलत हो जाएगा माली जी खीचेंगे निशाना लगाएंगे घुमा के दबाएंगे हम दबा के घुमाएंगे गलत है यह धकेलना अवेवस्थित करना दबाना घुमाना यह भी गलत हो जाएगा आपका धकेलना वेवस्थित करना घुमाना अनुकरब यह भी गलत हो जाएगा आपका आपका ब चलिए निश्ट हो जाएगा हमारा निश्ट दिखेंगे तो इसको जादा मत सोचिए बस इसना ध्यान रखिए आप कि 5S का प्रशन कभी भी आए तो तुरंत आपको क्या करना है चतुत चरण को मारना है ठीक 5S संकल्पना में निमन में से कौन सा चरण एक्स्टेंडरलाइजेशन को इंगित करता है तो चतुत चरण ठीक है ना चलिए नेक्ष देखते हैं नेक्ष हमारा कौन से प्लायर का उप्योग तार की हूंक और लूप बनाने में किया जाता है ठीक जैसे हूंक और लूप बनाने में किसका उप्योग करते हैं यह पूछ रहा है हमसे ठीक है तो इसको दियाओ अप्शन को पढ़िए आप फ्लैट नोज प्लायर लॉप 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 लॉयरो यह तो राउंड बनाएंगे और यहां राउंड बोली रहा अब देखिए ओप्सन क्या दिया हुआ है अब देखिए ओप्सन क्या दिया हुआ है लकड़ी में से किपी निकालने में देखिए option हमारा आगए पिंसर जो होता है लकड़ी में जो किल लगी रहती है उनको निकाला जाता है पिंसर से ठीक न है था हमारा option number C सही हो जाएगा ठीक है चलिए next देखते है नेक्स्ट है हमारा इस संख सुरच्छा चिन का क्या नाम है अब देखिए आगया चिन हमारा इसका नाम पूछ रहा है क्या है ठीक देखे option दिया आवर श्रेक चिन ठीक है उसके बाद है सच्चे तक चिन है सुचनात्मक चिन है निसे धक चिन तो यह हमारा कौँ से चिन है तो यह हमारा आवर श्रेक चिन हो जाए option नमबर A ठीक चले नेक्स्ट देखते हैं आगे आगे हमारा मूल स्रणी में सच्चे तक चिन के पश्च भाग करन क्या होता है अब देखिए सच्चे तक चिन सुचना दे रहा है सच्चे तक चिन के बारे हैं पूछ रहा है मूल स्रणी में सच्चे तक चिन के पश्च भाग का भाग क्या होता है याद कीजिए आप अभी हमने बताया आपको सभी के फिगर दिखा दिखा के सच्चे तक चिन को क्या कहा जाता है है तो इसका क्या हो जाएगा शचीतक चिन में तो ये सचीतक चीन जो होता है यह इसके पिष्च भाग यानी बेक्राउंड के बारे पूछ रहा है पीछे का भाग तो पीछा का भाग इसका क्या होता सच तका पीला होता है तेक है इसको याद रखिएगा आप पूछता है प्रश्ण यह हमेशा आगे हमारा बिदुत उपकर cactus में लगी अगनी हित्व कोई सा अगनी सामक परियो किया है देखिये यहाँ पर क्या है ऐसे हम सीटी से भी परियो करते है जागला भी परियो करते है लेकिन क्या है कि यहाँ प्रकार का उप्सन में दिया हुए तो आप इतना याद रखे के हैं सहे जब अपिश्विट निपटानरी कौन से है जो घर्मी पैदा करती है अपिश्विट निपटानरी कौन से है जो गर्मी पैदा करने के जो हमारे कचछड़ा होता है क्या करेंगी उसे गर्मी होगी प्रह्ट चक्रन यान दूसरा चीज के दूसरा चीज करेंगी kick जो अब asymm挺 आई से सुरच्छा के लिए किस व्यक्तिक शुरच्छा का कव्पियों कि आंदर थूरस तरह से न्यार कोछ लगाएंगे तो हमारा ऑफ्षा यूंगरत networking BIS का पूर्र разм Yes का पूरा नाम पूछ है क्या होता है आते है प्रस्थों में दो BIS का पूरा नाम लिकिए लिए बीवरो ऑफ इंडियन स्टेंडर्ड, Bureau ऑफ इंडियन और स्टेंडर option number 20 होगा Bureau of Indian standard Bureau of Indian standard होगा, देख्या ना option number 20 होगा आगे देखते हैं, चौदर नमबर प्रशन, भार उठाने और अस्थांत्रित करने के लिए किस परतिका उपियों किया आता है, यहनि कोई वजन उठाना, तो क्या करेंगे हम, ठीक, वजन उठाने के लिए तो अप्सन है, वींच करेंगे, ठीक, अगला है अप्सन, देखेंगे, वींच करेंगे एक था, दुसरा अप्सन है, क्रेन और सिलिंग, तिसरा अप्सन है, लियर और रोलर्स, मसीन चलिए, अब वजन उठाना तो क्या करेंगे, वजन से वजन उठाता है, आप्सन नमबर बीस, और सिलिंगे, वींच के, अप्सन सही हो जागा आपका, ठीक है, आगे देखते हैं, पंद्रवा परशन है आपका, आग बुझाने में स्टार्वींग क्या है, पूछ रहा है, आग बुझाने में स्टार्वींग क्या है, ओपसन है, अगनी में इंधन मिलाना, अगनी से इंधन अलग करना, जल का उपियोग करके तापमान कम करना स्टार्विंग का मतलब ही होता है, जल का उपियोग करके तापमान को कम करना यानि option number C सही होगा, ठीक है, आगे देखते हैं तो वीडियो कहीं समाप्त करते हैं ज्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा फिर नेक्स्ट में हम बनाएंगे ठीक है ना चलिए धन्यवाद